क्या आपको पता है कि cross holding क्या होता है? आज के इस वीडियो में मैं cross holding के बारे में बताने वाली हूँ, तो पूरी वीडियो ज़रूर देखें। नमस्कार, TAX LAMA यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। जैसा कि मैंने बताया, आज हम बात करेंगे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जो कि है cross holding. ये कॉन्सेप्ट फाइनेंस और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाली हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि cross holding क्या होता है, cross holding का purpose क्या होता है, purpose of cross holding, types of cross holding के बारे में बताऊंगी, कुछ एग्जांपल्स बताऊंगी cross holding के, साथ ही मैं cross holding के एडवांटेजेस बताऊंगी आपको, disadvantages बताऊंगी। तो cross holding के बारे में डीपली जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें, पूरी वीडियो ज़रूर देखें और अगर जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कॉन्सेप्ट के बारे में जान पाएँ और साथ ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। cross holding का मतलब होता है जब एक कंपनी दूसरी कंपनी के शेयर्स होल्ड करती है और वाइस वर्सा। ये mutual shareholding arrangement होता है जो कंपनीज़ को स्ट्रेटेजिक एडवांटेज प्रोवाइड करता है। फॉर एग्जांपल्स, अगर कंपनी ए के पास कंपनी बी के शेयर्स हैं और कंपनी बी के पास कंपनी ए के शेयर्स हैं तो ये cross holding होती है। अब आपको ये तो समझ आ ही गया होगा कि cross holding क्या होती है। अब मैं आपको बताती हूँ कि cross holding का purpose क्या होता है। Purpose of cross holding. Cross holding का purpose होता है कंपनीज़ को अपने म्यूचुअल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना। इससे कंपनीज़ को मर्जर्स और एक्विजिशन से बचने में मदद मिलती है और corporate control बनाए रखने में भी हेल्प मिलती है। ये एक स्ट्रेटेजिक मूव होता है जो कंपनीज़ को स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। अब यहाँ तक आपने देख लिया कि cross holding क्या होती है और उसका purpose क्या होता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि cross holding के कितने types होते हैं। Types of cross holding. तो cross holding के दो मेन types होते हैं, डायरेक्ट cross holding और indirect cross holding. Direct cross holding तब होता है जब दो कंपनीज डायरेक्टली एक दूसरे के शेयर्स होल्ड करती हैं और इनडायरेक्ट cross holding तब होता है जब एक कंपनी अपने सब्सिडरी के थ्रू दूसरी कंपनी के शेयर्स होल्ड करती है। तो ये थे cross holding के दो मेन types. अब देख लेते हैं cross holding के कुछ एग्जाम्पल्स। तो मैं यहाँ पे आपको कुछ रियल वर्ल्ड examples बताती हूँ, जैसे कि जापान और साउथ कोरिया में cross holding काफ़ी कॉमन है। फॉर एग्जाम्पल, जापान के keiretsu सिस्टम में लार्ज कंपनीज एक दूसरे के शेयर्स होल्ड करती हैं to form a business group. और इसी तरह से साउथ कोरिया में भी chaebols जैसे कि सैमसंग और ह्युंडई भी cross holding यूज़ करते हैं अपने बिजनेस एम्पायर को स्टेबल और सिक्योर बनाए रखने के लिए। तो ये मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स बताए cross holding के।
अब आइए cross holding के एडवांटेजेस देख लेते हैं। Advantages of cross holding. Cross holding के काफ़ी सारे एडवांटेजेस हैं, तो जिसमें कि पहला है स्टेबिलिटी, यानी कि cross holding कंपनीज़ को economic fluctuations के अगेंस्ट स्टेबल बनाता है। दूसरा है प्रोटेक्शन, ये hostile takeover से बचने का एक इफ़ेक्टिव मेथड है। और तीसरा है कोलैबोरेशन, इससे कंपनीज़ को अपने म्यूचुअल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का मौका मिलता है। तो ये आपने देखे cross holding के एडवांटेजेस, लेकिन एडवांटेजेस के साथ साथ इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, तो आइए वो भी देख लेते हैं। Disadvantages of cross holding. तो पहला तो है कॉम्प्लेक्सिटी, यानी कि cross holding स्ट्रक्चर्स काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो सकती हैं और financial transparency कम हो सकती है। दूसरा है conflict of interest, यानी कि कभी-कभी कंपनीज के बीच में conflict of interest हो सकता है। और तीसरा है regulatory issues, यानी कि डिफरेंट कंट्रीज़ के रेगुलेटरी एनवायरनमेंट्स क्रॉस होल्डिंग्स के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। तो ये था cross holding के बारे में एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू, जिसमें आपने देखा कि cross holding क्या होता है। साथ ही मैंने आपको इसका purpose बताया कि cross holding का purpose क्या होता है, types of cross holding भी बताए, डायरेक्ट cross holding और इनडायरेक्ट cross holding. साथ ही मैंने examples भी दिया कुछ क्रॉस होल्डिंग्स के। इसी के साथ एडवांटेजेस और disadvantages भी मैंने आपको बताए। तो आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग cross holding के बारे में जान पाएँ कि cross holding क्या होता है, इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, types और examples के बारे में जान पाएँ। और साथ ही इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे YouTube channel tax लामा को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएं। Thank you.